हेलो दोस्तो दर डिवाइन संसा चैनल में आपका स्वागत है तो दोस्तो हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर कर ले और साथ में बेल आइकन को प्रेस कर ले आपके लिए हम ऐसी ही भक्ति और मरोरंजन वरत कथाएं लाते रहेंगे नमस्कार दोस्तो आज की कता की शुरुआत करते हैं हम काल अश्चमी वरत की कता से बाबा महाकाल के कई रूप हैं जिने अलग-अलग तरीके से पूजा और पुकारा जाता है इनी में से एक हैं भगवान काल भहरव काल अश्चमी के दिन पूजन के समय बाबा काल भहरफ की कथा जरूर पढ़नी या सुननी चाहिए कहते हैं कि ऐसा करने से शुख फलों की प्राप्ति होती है बता दें कि महा काल के कई रूप होते हैं जिने अलग-अलग तरीकों से पूजा और पुकारा जाता है इनी में से एक है भगवान काल भहरफ और आणिक मान्यताओं के अनुसार काल अश्चमी के दिन भगवान भहरफ की विदी विधान से पूजा अर्चना और व्रत करने से व्यक्ति भैमुक्त हो जाता है इसके साथ ही उसके जीवन की परिशानिया धीरे-धीरे दूर हो जाती है काल अश्चमी के दिन पूजन करने वाले सभी भगतों को भहरफ बाबा की पूजा कथा जरूर पढ़नी या सुननी चाहिए ऐसा कहते हैं कि करने से शुप फलों की प्राप्ति होती है अब शुरू करते हैं काल अश्चमी व्रत कता पौराणिक कता के नुसार एक समय की बात है कि जब भगवान ब्रह्मा भगवान श्री हरी विश्णू और भगवान महेश तीनों में श्रेष्ठा की लड़ाई चल रही थी इस बात पर धीरे धीरे भैस बढ़ती चली गई जिसको कम करने के लिए सभी देपताओं को बोलाकर एक बैठक की गई सभी देपताओं की मुदूदगी में हो रही इस बैठक में सबसे यही पूछा गया कि श्रेष्ठ कौन है सभी ने अपने अपने विचार व्यक्त किये और उत्तर्क हो जा लेकिन उस बात का समर्थन भगवान शिफ शंकर और भगवान शी हरी रिष्णू ने तो किया प्रंतु भगवान ब्रह्मा ने भोले नाथ को अप्षप कह दिये इस बात पर महादेव को क्रोध आ गया बताया जाता है कि भगवान शीफ को इस क्रोध से उनके सरूप काल भहरव का जनम हुआ भोले नाथ के अफ्तार काल भहरव का वाहन काला कुट्ता माना जाता है इनके एक हाथ में छड़ी है बता दे कि इस अफ्तार को महाकालेश्वर के नाम से भी जाना जाता है इसले ही इने दंडादी पती भी का जाता है कथा के अनुसार भोले नात के इस रूप को देखकर सभी देवता घबरा गए कथा कैनुसार भगवान काल भहरव ने क्रोध में भगवान ब्रह्मा जी के पाथ मुखों में से एक मुख को काट दिया तब से ब्रह्मा जी के पास चार मुख ही है इस परकार ब्रह्मा जी के सर को काटने के कारण भहरव जी पर ब्रहम हत्या का पाप चड़ गया था क्रोच शांथ होने पर काल भहरव ने भगवान ब्रह्मा से माफी मांगी तब जाकर भगवान भूलेनाथ अपने असली रूप में आए इसके पाश्चात भगवान काल भहरव को उनके पापों के कारण दंड भी मिला कहा जाता है कि इस प्रकार कई वर्षोबाद वारन असी में उनका दंड समाप्त होता है इसका एक नाम दंड पानी पड़ा था कहते हैं कि काल भहरव मातर सती के सभी शक्ति पीटों के अंग्रक शक्र के रूप में सदा उनके साथ तैनात रहते हैं अगर आप इसी शक्ति पीट के दर्शन करने जाएंगे तो आपको मा काल भहरव का मंदेज जरूर मिलेगा वर्थमान में काल भहरव की पूजा उपासना बटुक भहरव और काल भहरव के रूप में प्रचलित है कथा समाप्त धन्यवाद